अब गाइस दिखनें कुशन फूर्थ और एक्साइज 2.4 गाइस कुशन फूर्थ का गया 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 इफ टू जीरो ऑफ दा पॉलिनोमियल एक्स की पावर फूर माइनस 6 एक्स की पावर 3 माइनस 26 एक्स स्क्वेर प्लस 138 एक्स 35 आर ये हमाइर 20 दिए हूं एक टू माइनस 2-3 ये दो जिरो ड्री प्लस-1 लिखा नुब 2-1 Danny 2-3 मतलब एक बार पलस आयगा एक बारह मनच यह दो रूठ यह ऊए हम में ठीक है मतलब दो जीरों सब्सक्राइब जोङ है अधर जिरोज नगालो तो और वह हमें कैसे पता लगे अधर जीरों कि दीन तरह लेखो अब इस पॉलिणर्म्रों को देखा होकी अगर आप ध्यां से तो इसकी असके निया को जैने जिस पॉलिनमल की जितनी भी डिगरी होती है जैसे इसकी डिगरी 4 है तो उसके उतने ही 0s होते हैं तो इसके 0s कितने हों है 4 अब 2 0s हमें दियो है और बाकी 2 और निकालने हैं यह guys यह question ना same to same question 3rd की तरह है 2.3 के ठीक है जैसे 2.3 का question 3rd हमने किया है वैसे ही same to same question है मतलब इन दोनों questions का concept same है ओके अब हमें इसकी 2 0s और निकालने हैं कैसे निकालेंगे जैसे question 3rd के अधा 2.3 का अब वैसी करेंगे जैसे देखो अगर हमें कोई ना पॉलिनोर्मल दिया है एक स्क्वेयर प्लस 5X फ्लस 6 इसकी डिविटी टू तो इसके दो जीरो जोंगे ठीक है यह तो पता लग गया अब जैसे इसका इस पॉलिनोमल के मैं ना जीरो जान्तों कैसा निकालों कि एक स्क्वेयर सबसे पहले इसके इसके आगे बहन तो वान इ तो इन दोनों को यूज करके मेरे को 5X मनाना है तो कैसे बना हुआ देखो एक स्क्वेयर प्लस 2X फ्लस 3X इस इकोस तो 5X हो गया 2X फ्लस 3X फ्लस 6 ठीक है इस इकोस टू जीरो देखो मैं आपको समझा रहूँ है कोशन कैसे उना है ठीक है अब देखो एकस मैंने कोमन लिया x फ्लस टू प्लस इसमें से क्या कोमन है का 3X फ्लस 2 तो क्या दो जीरो जोगे हमारी x plus 2 और x plus 3 is equals to 0 अब दो 0 आई किया हमारी x is equals to minus 2 x is equals to minus 3 अब देखो हमारा polynomial हम यह लेकर चले थे x square plus 5x plus 6 is equals to 0 कहलो चाहे हम यह वाला polynomial लेकर चले थे और हमारा answer क्या है x is equals to minus 2 और x is equals to minus 3 यह दो answer आया हमारे मतलब x is equals to my answer अब यह दो जो आये हमारे यह zeros आये अब ऐसे ही इस polynomial में देखो इस polynomial में इसमें हमें दो zeros देऊ हैं दो जेऊ हैं और यह भी हमारे zeros यह आये थे तो हम इस polynomial को आई से नहीं ले सकते x is equals to minus 2 x equals to 2 plus root 3, x equals to 2 minus root 3 ऐसा मैं क्यों लिख रहा हूं क्योंकि यह यह दोनों भी इसके 0 जी है यह जोह पी जीरोस में में बेसिकली न इस फाल नॉम्मल के साब से वह एक यह डोनों छॉक्त न गोनोगर में यह जोन सल्ण है जैंतर है तो मैं इसको एक शार आड़ना गे juism बना सकता है इस वाली पूरी टम को इधर ले जाऊंगा x-2 प्लस रूट 3 यह वाली पूरी टम को इधर ले गया बाकी इधर बचा दिया 0 ऐसे ही ये करूंगा x-2-3 is equal to 0 ओके इस फॉम में आगे अब देखो इन यह दोने धर मल्टिप्लाइ में है तो इन दोनों को भी हम मल्टिप्लाइ में ही लिखेंगे X-2 प्लस रूट 3 इन 2 में X-2-3 is equal to 0 ठीक है अब purely इस फॉम में आगे जासे हमें हमीं इस फों में चीह ते जो मारी जीरो से खाय में न इस फों में चीहते अब हो मेरा कूशन थेखो 32 हो जागा अब इन दोनों को multiply कर दो कि सबसे फेल इसको नों खोल दो पूरा डंग से एक्स यह माइनस का साहिन ने तो माइनस इन दोनों मा मुल्टिप्ला होगा यहाँ भी माइनस का साहिन ने तो यह भी दोनों मा मुल्टिप्ला होगा तो क्या जागा एक्स माइनस टू और यह भी माइनस हो जागा माइनस रूट त्री इसको खोल रहा हूं भास मैं ठीक है फ्रूलिणा को पता है यह हमारा यह हमारा यह ना हो गया च चील है यह खुने सिती अमकी ही ना हमने सुद्सyen लाइश मैन लाइफ रूज़ासेख्यर आइजू करना तो क्या देगा x minus 2 का square minus root 3 का square is equal to 0 तो ये कितना हाज़ेगा इसको खोल दो x square plus 2 का square 4 minus का 2x 4 4x minus का root 3 into root 3 3 होते हैं is equal to 0 ये कितना हाज़ेगा हमारा x square minus 4x ये plus 4 minus 3 कितना हाज़ेगा plus का 1 is equal to 0 ओके यहां तक समय बस अभी जो भी ये पॉलिनोम में लाए है न जो भी पॉलिनोम में लाए है इसको इसको इससे डिवाइड कर दो जो हमारा मेन पॉलिनोम में लाए है इसको इससे डिवाइड कर दो बस हमारा answer आज़ेगा यह मारा मेन पॉलियों मेल है x4 माइनस 6x3 माइनस 26x2 प्लस 138x माइनस का 35 ठीक है यह है ना ओके तैन अब इसको यहां लिख दो इतने वाले पार्ट को अब इसको डिवाइड कर दो बस अब x2 x4 x4 माइनस का साइन यहां नीच वाली एक्विशन के साइन पर जाते हैं हमेशा ओके देन माइनस 6x3 प्लस 4x3 यहां माइनस का 2x3 अभी मैनस का 27x2 रो जागा माइनस 26x-27x2 ओके बागी जो बचा ऐसे कैसी नीच उतार दो मैनस का 35 ओके मैनस 2x3 एक्स प्लस 138 x-35 सभी यहां बिल्कुल तैन मैनस अभ यह 2x3 क्यों कैसे लोग में यहां यहां दो 2x यहां पर multiply करेंगे तो x2 into minus 2x3 यह मैंने आपको multiply करना पहले भी सिखा है ठीक है जिसको नहीं आता तो मेरी पहले वाली वीडियो जिसने देखी है उसको समझ आ रहा हूँ ठीक है मैं multiply करेंगे then अब इसके बाद करेंगे minus 4x into minus 2x कितना हो जागा है plus का 8x square 1 into minus 2x then अब फिर नीचे वाली question के sign पलतेंगे यहां minus है तो यह plus यह plus है तो यह minus है तो यह plus ओके यह कट गया पूरा पूरा minus 2,7 minus 8 यह कितना हो जागा minus का 35 x का square okay then यह कितना हो जागा plus का 140 138 में plus 2x कर देंगे plus का 140x यह अब जो बचा ऐसे कैसे नीचे उतार दो then अब हमे क्या करना है अब हमे minus 35x square लाना है तो x square में minus 35 प्लिपला करते हो बस minus 35x square आजएगा then minus 4x into 35 into 4 कितना होता है 140 होता है minus minus plus हो जागा है okay then plus 1 into minus 35 हो जागा है then नीचे वाली क्यों के सबके साइन पे लट दो यह minus है तो plus यह plus है तो minus यह minus है तो plus then minus 35 plus 35 यह भी खट गया plus 40 minus 140 यह भी खट गया minus 35 plus 135 यह भी खट गया तो अज़र कितना हो गया हमारा 0 अब देखो अब जो हमारे जो हमारे क्योशंट है ना इससे इसके बस जीरो निकाल दो यह हमारे रिकॉइड जीरो जीरो हो गये क्योशंट कितना है हमारा एक्सक्वेड माइनस 2x-35 इसके बस फेक्टर करके बीच में तो इसके 0 से निकाल दो बस तो इसको जीरो से निकाल दिखा आए तो मापको इसको 1 इंटू में 35 कितना होगा 35 एक्सक्वेड को एक कॉफिशंट को यह कॉंस्टेंट नंसे मुट्लिप्लिय करते हैं ठीक है लाना है तो क्यासे आएगा माइनस का 7x फ्लस का 5x या आजएगा माइनस का 2x नेन वाकि जो बचाय से कासी नीच उतार दो is equal to 0 then common ले लो x common लिया x minus 7 plus 5 common लिया x minus 7 is equals to 0 then कितना हो गया x is equals to 7 common x is equals to minus 5 that's it यह मागा अंसर, ठीक है, x equals to 7, और x equals to minus 5, अब देखो दुबार अब दातों मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने क्या किया, जो मुझे polynomial दिया हुए था, और मुझे दो zeros दिया हुए थे, मैंने सोचा इन दो zeros को use करके न, सबसे पहले कोई एक polynomial बनातों, इन दोनों को use करके, अब इन दोनों को use करें, मैंने सबसे पहले x equals to 2 plus root 3 लिखा, और x equals to 2 minus root 3 लिखा, यह दोनों 0 से लिखते हैं यहां पर, फिर इसको मैंने मड़ी platform में बनाया, यह वाली form में, x plus 2 into x plus 3 is equals to 0, जब हमें किसी भी polynomial की factor करते हैं, तो यह से लिखते हैं, ठीक है, तो मैंने इसको इस form में बनाया, यह बन गए यहां पर, यह यहां पर बनाई गिए, ठीक है, into x minus 2 minus root 3, into x minus 2 plus root 3, then, अब मैंने इसको polynomial बना दिया, बस मुझे इन दो 0 से एक polynomial बनाना था, तकि मैं इस polynomial से इसको डिवाइड कर सकूँ, ठीक है, इसलिए मुझे एक polynomial बनाना था बस, तो मैंने यह सारा जो काम किया न, सारा polynomial बनाने के लिए किया, यहां तक, फिर मेरा polynomial बन गया, फिर जब पर उसके बाद तो बस अम्मारे चुम मैंने लोगता उसका इन डिवाइड करना आए ऐसे यो उसको से डिवाइड गिया फिर को महीनर कर दिया है इस टो को गाना कंप्रीट है टो कि